नमस्कार, मैं बबीता काजल, स्वागत है एक बार पुनः आपका। और आज की कक्षा में फिर से हम बात करने जा रहे हैं नाटक के बारे में। नाटक है कबीरा खड़ा बाजार में। इससे पहले हम दो भागों में बात कर चुके हैं नाटक के, इसी नाटक के बारे में, जिसमें हमने देखा कि पहले अंक का जो पहला दृश्य है उसमें कबीर के व्यक्तित्व और उसकी पारिवारिक स्थिति के बारे में बताया गया है, और जो दूसरा दृश्य है उसमें तत्कालीन जो नगरीय स्थिति है, जातीय समीकरण है, उस पर बात होती है। तो आज हम बात करने वाले हैं कबीरा खड़ा बाजार में नाटक भाग तीन के अंतर्गत प्रथम अंक के तीसरे दृश्य के बारे में। तीसरे दृश्य का प्रारंभ होता है कि जो बड़े महंत हैं वो कोतवाल से मिलने के लिए आते हैं। तो कोतवाल से मिलने का उनका उद्देश्य क्या है? उनका उद्देश्य है कि जो मठ की ज़मीन जो उनके नाम से है और जिस पर वो इमारत खड़ी करने वाले हैं, उसके ठीक सामने नीच लोगों की बस्ती है, और महंत जी चाहते हैं कि ये जो नीच लोग हैं, शूद्र हैं, डोम चमार हैं, उनको वहाँ से हटाने में कोतवाल उनकी मदद करें। यही नहीं, इस काम के लिए महंत कोतवाल के आदमी को रिश्वत भी देते हैं। तो यहाँ एक और परिदृश्य स्पष्ट होता है कि किस तरह से तंत्र और धर्म मिलकर जो गरीब है, दीनहीन है, पीड़ित है, उसके विरुद्ध जाकर उसका नुकसान करते हैं, उसकी स्थिति को और ज़्यादा बदतर बनाते हैं। कोतवाल, शेख और महंत के बीच में ये बातचीत चल ही रही होती है कि तभी एक मौलवी साहब का प्रवेश होता है जो हैरान और परेशान है। कोतवाल महंत को विदा करके मौलवी की समस्या को सुनता है, उससे बात करता है। यहाँ मौलवी साहब इसलिए परेशान है कि कोई व्यक्ति है जो दीन की तौहीन कर रहा है और उसी व्यक्ति के खिलाफ अपनी फरियाद लेकर मौलवी साहब कोतवाल के पास आते हैं। और वह दीन व्यक्ति कौन है? वह दीनों की, दीन की तौहीन करने वाला व्यक्ति कौन है? वह है कबीर जुलाहा। और वह दीन की तौहीन कैसे कर रहा है? वो मस्जिद शरीफ की सीढ़ियों पर खड़ा होकर जब कवित कहता है, बात कहता है, शायरी करता है, तो यह मानो वो दीन की तौहीन करता है। मौलवी साहब कोतवाल को भड़काते हुए कबीर के खिलाफ कहते हैं, जनूनी है या काफिर, उसका मुंह तो बंद कराइए, लाहौल वला कुव्वत, लोग क्या कहेंगे कि आप एक खप्ती से डर गए, आपके रहते किसकी मजाल है कि दीन की तौहीन करे, आप यहाँ पर दिल्ली के शहंशाह के ही नुमाइंदे नहीं हैं, आप दीन के भी नुमाइंदा हैं। आप चुप रहेंगे तो लोग कहेंगे कि यहाँ का राजा चूँकि हिंदू है इसलिए दीन के खिलाफ कोई कुछ भी कह ले, कोतवाल कुछ नहीं कर सकता। इस आदमी के शेर और काफिये लोगों की जबान पर चढ़ते जाते हैं। जहाँ खड़ा होता है मजमा इकट्ठा कर लेता है, छोटे तबके के लोगों को इश्तिआल दे रहा है। प्रत्युत्तर में कोतवाल मुस्कुराते हुए धीमी आवाज़ में कहता है, दीन की खिदमत मुल्ला मौलवी इतनी नहीं करते जितनी हाकिम करता है, यह बात गांठ बांध लो। और इसी बात को लेकर कोतवाल के मध्य और मौलवी के मध्य लंबा संवाद होता है। और बहुत ही उल्लेखनीय बात करते हुए कोतवाल मुसाहिब और मौलवी को कहता है कि मजहब के नाम पर सल्तनतें बनती हैं और सल्तनतों के साए में मजहब पनपते हैं। हाकिम की तलवार दीन की खिदमत करती है। क्या समझे, यही बड़े फ़लसफ़े की बातें हैं। मुल्ला मौलवी बड़े बड़े धर्माधिकारी और बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देने वाले मजहब की खिदमत नहीं करते, बल्कि मजहब की खिदमत करते हैं हाकिम, शासक। वो स्पष्ट कहता है कोतवाल, हाकिम जज्बात की रो में नहीं बहता, जबकि मुल्ला मौलवी जज्बाती हो जाते हैं। हाकिम सोचता है और सोचकर ध्यान लगाकर फैसला देता है। इस तरह मज़हब और कौम की सबसे बड़ी खिदमत हाकिम करता है जो जज्बाती नहीं होता। और जब कोतवाल उनसे पूछते हैं कि कबीर दास क्या कहता है, तो मौलवी कहता है कि वह मंदिर में जाने से मना करता है, मस्जिद में जाने से मना करता है, पंडित पुजारियों को, मौलवी और मुल्लाओं को भी गाली देता है। कोतवाल यहाँ पर इस चीज़ का संबंध निज़ाम से जोड़ देता है, अर्थात कबीर अगर धर्म को, मुल्ले मौलवियों को, पंडे पुजारियों को गाली दे रहा है तो वो दीन के खिलाफ भड़का रहा है, दीन के खिलाफ भड़का रहा है अर्थात वो निज़ाम के खिलाफ भड़का रहा है, वो बादशाह के खिलाफ भड़का रहा है, वो शासक और राजा के खिलाफ भड़का रहा है। इस तरह से बहुत रणनीति के साथ में कोतवाल जो है वो कबीर को पाखंड विरुद्ध सिद्ध न करके उसे राजा के विरुद्ध सिद्ध कर देते हैं। कोतवाल को यह भी पता चलता है कि उसके साथ कोई विशेष लोग नहीं, गरीब लोग हैं, हिंदू मुसलमान नीच जात के लोग उसका साथ देते हैं।
तभी वहाँ से अंधा भिखारी कबीर के पद गाकर निकलता है, पद गाता गाता वहाँ से गुजरता है और वह अंधा भिखारी गा गाकर भीख माँगता है। भिखारी को कोतवाल के सामने बुलाया जाता है, उससे प्रश्न पूछे जाते हैं और भिखारी उत्साहित होकर कबीर के कुछ और पद गाकर सुनाने लगता है। अंधे भिखारी से पूछताछ करके छोड़ दिया जाता है, लेकिन कोतवाल चौबदार को हुक्म देता है कि इस आदमी को पाँच कोड़े लगाओ और खबरदार कर दो कि अगर फिर कभी कबीरदास का गीत गाता पकड़ा गया तो चमड़ी उधेड़ दी जाएगी। यहाँ कोतवाल फिलहाल कबीर को सज़ा नहीं दे रहा है, वो अंधे भिखारी को सज़ा दे रहा है। और कारण क्या बताता है कि ज़रूरत इस बात की नहीं कि कबीर को सज़ा दी जाए, ज़रूरत इस बात की है कि उसकी बात सुनने वालों के दिल में दहशत फैल जाए। अगर हम कबीर को सज़ा देंगे तो उसकी बात सुनने वालों के दिल में उसके लिए हमदर्दी पैदा होगी। इसी को हिकमत कहते हैं। इस तरह बड़ी हिकमत के साथ, बड़ी रणनीति के साथ, बड़ी सोच समझ के साथ, साजिश के साथ कबीर को मिटाने की योजना बनाई जाती है। तभी चौबदार आकर सूचना देता है कि जिस अंधे भिखारी को पाँच कोड़े मारने के लिए कहा गया था वह चौथे कोड़े में ही दम तोड़ गया। और इस तरह से तांत्रिक जो तंत्र है, जो व्यवस्था है, उसका शिकार होकर गरीब, निरीह, निर्दोष अंधा भिखारी कुर्बान हो जाता है। उसकी लाश घर भिजवा दी जाती है और एक तरह से लाश घर भिजवाने के पीछे भी दहशत फैलाना है कि जब उसकी लाश गली गली ले जाई जाएगी और साथ में सरकारी आदमी होगा तो अपने आप दहशत फैलेगी। यहीं पर यह दृश्य समाप्त होता है। इस दृश्य के माध्यम से तत्कालीन न्याय व्यवस्था, कोतवाल का चरित्र, मुल्ले मौलवियों में कबीर को लेकर दहशत का माहौल, कबीर का गवित कवित गाने वाले अंधे भिखारी को मार दिया जाना और उसकी मौत के मौत का जो दृश्य है उसको यहाँ पर चित्रित किया गया है। तो इस दृश्य के माध्यम से जो स्थितियाँ सामने आती हैं उनसे स्पष्ट होता है कि तत्कालीन न्याय व्यवस्था बहुत बदतर थी और साथ ही जो शासक वर्ग है उसके नाम पर जो सरकारी आदमी हैं वो गरीब और पीड़ित वर्ग पर और ज़्यादा अत्याचार करते थे और कबीर के विरुद्ध किस तरह से माहौल बनाया जा रहा था उसको एक बहुत बड़ा अपराधी बनाकर दीन की तौहीन करने वाले के रूप में उसको सज़ा देने की तैयारी की जा रही थी, साजिश की जा रही थी। एक पूरा तंत्र जो है उसके पीछे लगा हुआ था।
और अंत में अंधे भिखारी की मौत कोतवाल के व्यक्ति द्वारा कोड़े मारते समय यह भी बहुत सारे प्रश्न खड़े करती है। अंधे भिखारी को किस बात की सज़ा मिली, यह न तो अंधा भिखारी समझ सका और न ही उसके परिवार वाले। लेकिन एक पाठक, दर्शक, वाचक होने के नाते हम समझ सकते हैं कि अंधे भिखारी को सज़ा क्यों दी गई। इस प्रकार जब धर्म की और शासन की, तंत्र की और धर्म की साँठगाँठ होती है तो अंधे भिखारी जैसे लोग लोग बिना मौत के मारे जाते हैं, बिना दोष के सजा पाते हैं। प्रशासनिक और धार्मिक साजिशों का शिकार हमेशा गरीब आदमी होता है, अबोध आदमी होता है, आम आदमी होता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। अगले भाग में फिर से मिलते हैं दूसरे दृश्य के साथ।